Hello students, how are you? Hope you all are doing well. आज हम पढ़ते हैं आपका Hindi sulekh Lekhan। Okay, now let's start. Write C W and date twenty four oblique twelve oblique two thousand twenty. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं हम। पढ़िए और बोलकर लिखिए, है ना? पढ़ना है और बोलकर लिखना है। चलिए, जिसके जामे छुटी की स के, जिसके पास पास आधा श व या ऊपर हम की बिंदी, स्वयं की बुद्धि नहीं है ना। जिसके पास स्वयं की बुद्धि नहीं है मीन्स जो अपने दिमाग से काम नहीं करता है, है ना, जो दूसरे के बताए रास्ते पर चलता है, दूसरों की बातों में आता है ना, जिसके इसलिए हम उसे बोलते हैं ना कि उसके पास स्वयं की बुद्धि नहीं है या उसके पास दिमाग नहीं है। यस, चलिए हम इसे लिखते हैं। ओके, चलिए बोल बोल कर लिखिएगा। जी श के, जिसके पास स्वयं की बुद्धि नहीं नहीं है। ओके, फिर से लिखते हैं हम। जिसके पास पास स्वयं की बुद्धि नहीं है। ओके, चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं हम। शास्त्र उसका हित नहीं कर सकता, है ना। शास्त्र उसका हित नहीं कर सकता जिसके पास स्वयं की बुद्धि नहीं है। ओके, चलिए हम इसे लिखते हैं। श आधा श त्र, शास्त्र उ श का उसका हित नहीं कर सकता। शास्त्र उसका हित नहीं कर सकता। नेक्स्ट लाइन देखिए, फिर से बोलकर लिखिए। शास्त्र उसका हित नहीं कर सकता। और पूर्ण विराम। ओके, शास्त्र उसका हित नहीं कर सकता। ओके, चलिए स्टूडेंट्स, ये कंप्लीट हुआ हमारा। सो now your homework time जो अभी हमने किया है उसी में देखिए ऊपर की टू लाइंस बची हुई हैं और नेक्स्ट सेंटेंस की टू लाइन बची हुई हैं, है ना। तो आपको ये खुद से ही लिखना है अच्छे से, इन लाइंस में अच्छे से आपको सुंदर अक्षर बनाते हुए आपको ये कंप्लीट करना है। वैसे ही नेक्स्ट सेंटेंस को भी आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। ओके, तो चलिए फिर से हम एक बार इसे रिपीट कर लेते हैं ताकि आप अच्छे से पढ़कर बोलकर लिख सकें। ओके, जिसके पास स्वयं की बुद्धि नहीं है, है ना, जिसके पास स्वयं की बुद्धि नहीं है, शास्त्र उसका हित नहीं कर सकता। शास्त्र उसका हित नहीं कर सकता जिसके पास स्वयं की बुद्धि नहीं है। Okay okay student, so now your homework. आपको ये होमवर्क में अपने कंप्लीट करना है। ओके, अच्छे से लिखिएगा, सुंदर राइटिंग में लिखिएगा और बोल बोल कर लिखिएगा। Okay okay students, bye bye, have a good day.